हेलो वाल, वेलकम फ्रेंट, एक बार फिर स्वागत है आपका स्टेडी हाइट्स पर मैं हूँ कियास्तोमर दोस्तो आज की वीडियो काफी इंपोरेंट है एकनू के सबी स्टूरेंट के लिए क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एकनू ने सेप्टेंबर 2022 में क्या-क्या इंपोरेंट अपडेट की हैं जो आपके लिए जानना काफी जरूरी है और ये सबी अपडेट्स आप अगर एक बार जान लेंगे तो आपको आने वाले एक्जाम्स के लिए या रेजिट्रेशन के कोई प्राउलम फेस नहीं करने पड़ेगी तो हम बात करते हैं सबसे पहली अपडेट की जो इगनू की तरफ से देखने को मिल रही है तो सबसे पहली अपडेट इगनू की है जो सेप्टेंबर मन्त में हुई है वो है रिजल्ट को लेकर क्योंकि जैसा आप सभी जानते होंगे इगनू ने जून 2022 का टर्मेंट एक्जाम डिक्लेर किया था तो उसकी काफी अपडेट्स सेप्टेंबर में देखने को मिली है आप यहाँ पर देख सकते हैं जून 2022 रिजल्ट की अपडेट कंटिनियसली आ रही है और 30 सितंबर को भी यह अपडेट की गई है तो जिन स्टूदेंट के रिजल्ट पैंडिंग है वो अपनी रिजल्ट चेक कर सकते हैं इगनू की वेब साइट पर जाकर सिंपल यहाँ आप आपको अपना अनूर्मेट नमबर डालना और सब्मिट के ऑप्शन पर किलिक करना है देन उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की जो इनू की तरफ से देखने को मिल रही है जो काफी इंपॉरेंट अपडेट है नेक्स्ट अपडेट है एक् को इनू ने एक्स्टेंड कर दिया है अब आप इनू की वेबसाइट पे जाकर 31 अक्टूबर तक अपना एक्जाम फोर्म फिल कर सकते हैं और जिन स्टुएंट के अभी असाइमेंट सम्मिट नहीं हुए हैं वो सभी अपने असाइमेंट भी सम्मिट कर सकते हैं जिसकी ला बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की नेक्स्ट अपडेट है कौन्वोकेशन को लेकर जैसा कि आप सभी जानते हैं हर साल इगनू कौन्वोकेशन प्रोग्राम करता है तो इस साल भी इगनू का 36 यानि 36 वा कौन्वोकेशन होने वाला है जिसके लिए रजिस्टेशन इगन के course complete हो चुके हैं उन सभी को इस convocation में registration करना होगा registration करने के बाद जब convocation program होगा उसके दोरान आपको आपकी original degree provide कराई जाएगी in case अगर आप convocation में नहीं जाते हैं या attend नहीं कर पाते हैं तो उस condition में आपको by post इगनु आपकी original degree forward कर देगा यानि आपके address पर आपको भीज़ देगा then बात करते हैं next update की next update है इगनु के fresh admissions को लेकर जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि काफी समय से इगनु के admissions open है जुलाई 2022 session के so उसकी last date को दुबारा से इगनु ने अब extend किया है और अब ये last date 10 October 2022 तक extend की गई है इगनु के सभी post graduate undergraduate program के लिए चाए वो online हो या audio mode से हो बस उन program की date extend नहीं हुई है जो certificate course है या जो semester based program है बागी सभी की date को 10 October 2022 तक extend किया है तो आप इगनु में admission ले सकते हैं या आपका कोई भी friend admission ले सकता है जिसको किसी भी इगनु से course करना है 10 October तक का time उसे ओर दिया गया है सो अब बात करते हैं इसके बाद next update की जो काफी important update है वो है उन सभी student के लिए जो अपने exam की re-checking करवाना चाहते हैं या अपनी answer sheet की copy लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी इगनु ने solution निकाला हुआ है इगनु ने उन सभी student के लिए re-evolution का procedure रखा है और copy of answer script का जिसका form फिल करने के बाद आप अपना answer sheet की copy भी ले सकते हैं और अपने marks को दुबारा से check भी करवा सकते हैं इसका option भी आपको alert section में आप देख सकते हैं यहां मिल जाएगा जहां लिखा हुआ है link of online application for re-evolution of answer script for term and examination June 2022 इस link पर click करने के बाद आपको online application form भरने के लिए chance दिया जाएगा जहां पर आप online apply कर सकते हैं अपने किसी भी subject के लिए जिस भी subject में आपको अपने marks कम लग रहे हैं या जिस भी subject के आप प्री checking करवाना चाहते हैं और अब बात करते हैं last update की जो update है online result को लेकर IGNU ने December 2021 के जितने भी online program के exam हुए थे उनके result declare कर दिये हैं आप IGNU की website पे जाके उन सभी results को check कर सकते हैं अगर आपने किसी भी online program में IGNU के admission लिया हुआ था और December 2021 में आपने उन सभी के exam दिये होंगे तो आपको IGNU के alert section में option मिल जाएगा जहां से आप check कर पाएंगे कि आपके result क्या आए हैं online courses के तो इसका link आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर website पे दिया गया है यहाँ पर alert section में लिखा हुआ है result of term and examination December 2021 of online program declared इस option पे जैसे ही आप click करते हैं आपके सामने simple interface open हो जाएगा जहां पर आपको अपना enrollment number डालना है और submit करना है जैन उसके बाद आपका result आपकी screen पर होगा तो यह थी top 6 update जो September 2022 में IGNU students के लिए की गई है तो इस वीडियो को maximum student तक share करें ताकि उन सभी को भी सारी updates मिल सकें और वो भी अपने सारे procedure टाइम पर कर सकें तो उमीद करता हूँ यह वीडियो आपके helpful रही होगी तो please वीडियो को like करें और अगर आप नए है तो चैनल को subscribe करें ताकि आने वाली सभी वीडियो की अपडेट आपको टाइम पर मिल सकें मैं मिलूँगा आपसे नेक्ट वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तिल देन टेक केरें गुडबाए